है कि अधा कि अधा कि आधा चुछ लेगेंट जैसा कि आप जानते हैं अधा को पिछली वीडियो में एलेक्ट्रो लाइट के वारे में जानकारी दिया था और इलेक्टोलाइट का ट्रकार वाले अपलो देखा था यानि मतलब काना चाहिए कि इलेक्टोलाइट को कितने बरगुम बाटा गया है तो दो बरगुम बाटा गया था उसके बारे में अपन लोग देखें और उसके अंतर में भी देखा आज की क्लास में अपन लोग थोड़ा पांच डिखनीशन है उसके बारे में अध्यान करेंगे ये बहुत ही महत्रकुन कोश्चन है इंपॉर्डन कोश्चन है और आप जिक्टू टाइम में भी कोश्चन है क्योंकि कहना चाहिए कि जैसे एंपियर होता है तो एंपियर क्या है विद्द्धारा है तो विद्द्धा धारा इलेक्ट्रिक करें यानि विद्द्धारा के बारे में बात करेंगे विद्द्धारा है क्या और इसके आवेश यानि मात्रा के बारे में बात करें ठीक बच्चों चलिए पढ़ते हैं किसी चालक में से प्रवाहित होने वाले आवेश के प्रवाहित की दर को यानि कि किसी चालक में से मतलब ऐसा नहीं कोई है आप एगर कोई बूर ले ले लेुज़िए लकड़ी लेजिया उसमें धारा का प्रवाह अतर ने लेजिए तो ऐसा नहीं ऐसा पदार्त लेना है जो क्या हो तो किसी चालक में शे प्रवाहित होने वाले आवेश के प्रवाहित की दर्पो विद्दुद धारा काते हैं आपको गर छोटी फी डिक्सिशन बोलना है तो डारेट बोल दीजे आवेश के प्रवाहित की दर्पो ही क्या काते हैं बिद्धुत धारा काते हैं इलेक्ट्रिक करेंट काते हैं और इलेक्ट्रिक करेंट से किसे ब्यक्त करते हैं बच्चों कैप्टल आई से रसकियाता है इसे क्या करते हैं कैप्टल आई से ब्यक्त किया जाता है बच्चों थोड़ा नोट बना लिजेगा क्योंकि नोट बनाने में आपको अच्छा रहेगा क्योंकि पढ़ने में भी आपको आराम रहेगा और कौजने में भी ठीक है तो नोट ज़रूर बना देजेगे बच्चों ठीक अब बताईए क्योंकि डिफिनिशन तो हो गई अब काना चाहिए कि विद्दुद धरा को दरसाते किस्ते हैं तो I के जेक्ट करते हैं तो I उसक्वल क्या होगा बच्चों तो I उसक्वल हो जाता है DQ upon DT याद रखिएगा I is equal to क्या हो जाएगा DQ upon DT फिर पूछा जाता है DT क्या है तो T तो आप आप जानते हैं टाइम है लेकिन DQ क्या है तो DQ विद्दुद आवेश की वह मात्रा है जो चालक में से DT प्रवाइश होता है बिद्दुत आवेश की वह मात्रा है चोकि आवेश मारा क्यों है तो बिद्दुत आवेश की वह मात्रा है जो DT शमय में क्या होता है प्रवाहित होता है क्या प्रवाहित होता है आवेश प्रवाहित होता है तो उसी को क्या बोलते हैं विर्दुधारा काते हैं ठीक है आवे जो प्रवाहित होता है तो धनावेश के प्रवाहित की दिशा इलेक्तानों के प्रवाहित की दिशा माने जाती है ठीक है वच्चों याद रखना अब बात करते हैं विर्दुधारा का मात्रा क्या होता है तो याद रखिएगा विद्धुद्धारा का मात्रा क्या होगा, MPR होगा, पूशा जाता है कंप्रीशन में, विद्धुद्धारा का मात्रा, तो याद रखिएगा विद्धुद्धारा का मात्रा क्या होगा, MPR, अब पूशा जाए आपसे question किया जाए कि विद्धुद्ध या विद्दध्धारा को एम्पीयर में मापज़ाता थीक है department कुलाम का आवेस एक शेकरन में प्रवायज होता है तो पूश रहा है विल्दो धारा की मात्रत क्या होगी तो याद रखेएगा वहाँ पे एक एक एम्पियर इंप पर आएगा, क्या होगा बच्चों, एक एम्पियर इसका एम्पियर, ठीक है बच्चों, याद रखिएगा, यह जो कोश्चर मैंने किया, उसका जवाब क्या होगा, एक एम्पियर होगा, बन जाएगा ना, चलिए, कमझ जी आगे कि नहीं आया, चुकि बहुत ही मात्रपूर कोश्चन है, इलेक्ट्रिक करेंट है, इलेक्ट्रिक करेंट मतलब होगा, कि इसी चालग में धारा प्रवाइद होने के यह, यानि आवेज के प्रवाइद की दर्वोग, क्या खाते हैं, बेदुत, धारा, चलिए, दूफरे पाइंट की बाद करते हैं, इसी बाद करते हैं, दूफरा पाइंट होता है बच्चों, प्रवाइद हो रही है, तो उसमें क्या हो, कोई रुगावट आ जाए, ठीक है, प्रतिरोध, यानि हम जा रहे हैं, तो हमारे में कोई क्या हो जाए, रुगावट उपन हो जाए, देखें क्या लिखा उन्होंने प्रतेक चालक विर्दुध धारा के प्रवाह में, कुछ रुगावट, यानि प्रतेक चालक विर्दुध धारा के प्रवाह में, कुछ रुगावट, रुगावट को क्या बोला है, उन्होंने, गतिरोध, कुछ रुगावट या गतिरोध उत्पन करता है, जिसे चालक का ठीक है, समय म्याग एडिसिनेशन क्या लिखा हुआ है, कि प्रतेक चालक में विर्दुध धारा के प्रवाह में गतिरोध यारी प्रतिरोध, प्रतिरोध का मतलब क्या हुआ, जो धारा जा रही है, तो उसमें कुछ क्या करें, रुकावट डाले, यानि गतिरोध उत्पन करे जब गतिरोध उत्पन हो जाती है, तुसी को क्या बोलते हैं, प्रतिरोध, ठीक, प्रतिरोध को किसे दर फाते हैं बच्चों, कैप्टल आर्चे ब्यक्त किया जाता है, और प्रतिरोध का मात्रग क्या होगा बच्चों, तो प्रतिरोध का मात्रग होता है, ओम, इसकी मात् प्रत्रोज का मात्रक ओम होगा ओम का पैंबल इस अब बात करते हैं ओम में ओम का नियम आता है ओम प्ला क्या होता है तो देखिएगा किसी चालक में से प्रवाहित होने वाले क्या लिखा हुआ है किसी चालक में से प्रवाहित होने वाली विद्द धारा की सामर्थ आई चालक के दोनों फिरों पर लगाए गए विवांतर भी के समानपाती होता है मतलब जो हमारा विद्द धारा की सामर्थ आई जो होगी दोनों फिरों चालक का जो रोगाए दोनों फिरों फिरों मतलब पर लगाए विवांतर भी के समानपाती होता है तो प्रफ में मतलब जो आपका नियम है नियम के अधार पर क्या बताया आई जमानपाती या आई डारेक्ली प्रोफनल भी के ठीक है अब इसको फाल करिए तो क्या हो जाएगा आई जिकल टू क्या हो जाएगा आई जिकल टू आर इन्टू भी या इसको हम आयसे भी लिख सकते हैं भी जिकल टू आई आर ठीक है चुकि आपको पता है कि आई की स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं ये आपका हो जाएगा I is directly professional भी या भी is directly professional I, यह दोनों हो पकता है कि नहीं हो पकता है, यह दोनों यह करके लिखा जा पकता है कि नहीं लिखा जा पकता है, चोंकि I is directly professional भी या भी directly professional क्या होगा, I, तो मैंने जब इसको follow किया, तो I is equal to R into V, R कहां प्याया, R एक इस्ट्रांग होता है तो आप लिख सकते हैं यहां पर जहां आर एक क्या है जहां एक जहां आर एक इस्ट्रांग है जिसे चालक का क्या कहते हैं प्रतिरोध कहा जाता है जिसे चालक का प्रतिरोद कहा जाता है जिसे चालक का प्रतिरोद कहा जाता है ठेक बच्चो तमझे आ गया यानि हमारा ओम का नियम क्या कहा किफी चालक में प्रभाहित होने वाले बिद्द्धारा की मात्रा या बिद्द्धारा की कामरत आई चालक के दोनों फिरोपर लगाएगे विवांतर भी के विवांतर यानि भी के प्रमानपाती होता है तो आई इस डारेक्टली प्रोफनल भी या भी इस डारेक्टली प्रोफनल आई हो गया मैं उसको solve किया D is equal to IR कह दीजिए या I is equal to क्या हो जागा R into BK यह हमारा क्या है OM का नियम और मात्रत तो बता दिया आपको मैंने क्या किया प्रतिरोज का मात्रत क्या होता है बच्चो OM ठीक है चली ठीक ओके आई students ठीक ही तीफेरी पायंट में क्या है आपका BISTRIUS प्रतिरोज proving क्या होता इस फैस्तिक रेजिस्टेंस अभी हम लोग के पहले प्रतिरोज पढ़े है आपको तो पता हो गया किक नहीं कोई चालक है उसमें कोई धारा प्रवाइट हो रही है तो उसमें कोई प्रतिरोध उत्पन हो जाए तो हम उसको क्या बोलते हैं प्रतिरोध अब यहाँ पे क्या हो जाए यानि गतिरोध उत्पन हो जाते हैं क्या बोलने के प्रतिरोध लेकिन अब यहाँ पे क्या है आ गया बिसिश्ट प्रतिरोध आ गया तो देखिए क्या कहा है उन्होंने किफी चालक का प्रतिरोध क्या लिखा है किफी चालक का प्रतिरोध और उसकी लंबाई यलके यानि लंबाई यलके क्या होगा शावादनुकार्थी तथा अनुक्रस्टकार्थ का परिछेड यानि अनुक्रस्टकार्थ के परिछेड एरि आünना जाएगा, आज़ा, और इनारिक्टिली प्रॉपोसिनल को मतलए नारिक्टिली अलुक्य फॉतकर्वाउन पाती हो गया, अब इसको फाल करिए तो याद रखिए जब हम डिसीफ्ट प्रसिरोद पढ़ेगे इसका इस स्रांग क्या होगा रो होगा क्या होगा बच्चों रो तो रो किसे दर साथ हैं देखें कैसे रो एल अपान ए तो ठीक है बच्चों देखें इसको क्या हुआ अब इसको और फाल करिए तो क्या हो जाएगा रो निकालना है आपको तो रो निकाल लेजे रो इसका इसका मल्टिप्लाइ कर देंगे तो रे अपान क्या बन जाएगा रो एक इस्चिरांथ है रो क्या है बच्चों इस्चिरांथ है अब जाएगा क्या रो एक इस्चिरांथ होता है जो चालकी प्रकीति पर निभर करता है इसे चालक का विशिट प्रित रोध भी कहते हैं बन जाएगा बन जाएगी यह कहां के आया कैसे आया किसी चालक का प्रित रोध आर उसकी लंबाई यलके समान पाती और अंप्राफ काट का प्रिछेद एके विश्प्रवन पाती होता है मैंने इसको फाल्व किया तो एक इस च्रांग लाया इस च्रांग के पाउन पा है रो है रो इस इकल टू आर ये पान एल तो आप फार्वला बन गया है आर ये पान एल आप चलिए इसके इकाई लिखते हैं इसका मात्रा क्या होगा बच्चों इकाई, किसकी इकाई बिशिट चालक, बिशिट प्रत्रोध की तो बिशिट प्रत्रोध की काई क्या होगी तो लिखेंगे बच्चों ओम सेंटी मेटर क्या लिखेंगे ओम सेंटी मेटर इसका कैमबल यह है ओम सेंटी मेटर यह हो गया ओम फेंटी मीटर हो गया और क्या है और लिखना है तो और दूसरा प्रें लिख लिजे पॉइंट यह पाई पध्धत में क्या होता है बच्चों यह पाई पध्धत में बिशिष्ट प्रत्रोध का जो मात्राफ होता है वह होगा ओम मेटर यानि जब यफाई पध्धत की बात आएगी तो यफाई पध्धत में क्या हो जाएगा यफाई पध्धत में क्या हो जाता है ओम मेकर ठेक ओम ये ये आजाएगा ठेक है ये मैं आपको डिश्नेशन बताना है पेपर में और क्या बताना है उसकी इकाई मात्रक बताना है ठीक बच्चों चले फोर्थ पाइंट होता है चालकत्त को बोलते हैं कंडेक्टर क्या बोलते हैं कंडेक्टर यह है क्या कंडेक्टर तो क्या है देखिए चालकत्त कामान कितका चालकत्त कामान चालक के प्रतिजोद के ब्यू होगा तो देखिए चाला को दरफाते किसे हैं सी से दरफाते हैं तो चाला कब तो को हम सी से दरफा दिये फिर क्या कहा उन्होंने उसके प्रतिरोध है प्रतिरोध का मतलब क्या होगा आर प्रतिरोध के बियुतक्रम के तुल्ले होगा यानि बियुतक्रम हमारा क्या होगा वा ये थेडियेशन कहा निकल गया गई चालक तकामान चालक के प्रत्रोद चालक के प्रत्रोद हमारा R हो गया फिर क्या लिए इसका जो जो बीज रुटक्रम होना चाहिए फामान पाती नहीं और होना के लिए बराबर होना चाहिए एकवलत तो C इक्वाल वान अपान और ठेक यह हमारा फार्मुला रिकल किया गया अब चलिए इसका मात्रक देख रहेते हैं तो मात्रक क्या होगा बश्चों मात्रक किसका मात्रक चालना है चालकत्त का मात्रक देख रहा है और चालकत्त का जो मात्रक होगा वह होगा ओम इनवर्स चलक menor को मात रजाए ओम इनवर्स ओम इनवर्स बता दीजे या महो भी कहा जाता है क्या बोला जाता है महो फ़ब याद रखना याद रखिएगा शुजरों कमनिषन पूछा जाता है इसके बाद हम थोरी सी बाद करेंगे आपको इसाई पध्धत में क्या कहते हैं if i i i i i i i i裡面 कस्पें तरफ आते हैं बच्चों इसमाल एक्टर एस से ब्यक्ट किया जाता है ठीक है समझने आ गया तो यह दिवान लिए आपके पेपर में यह कोश्चन पूछा जाए मतलब कहना चाहिए कि महों इनवर्स वराबर या ओम इनवर्स वराबर क्या होगा तो क्या बताएंगे ओम इनवर्स वराबर क्या होगा तो आप लिए दिजे सीमेंज ठीक है यह आपको याद रखियेगा यह मात्रक यूनित मुची आती है थेक है बच्चों चलिए इनवर इनवर्स वराबर क्या होगा तो क्या होगा, conductance होगा, ठीक है बच्चों, चलिए। चलिए। 50 पाइंट बे, बिश्व्ट चालकत्तु की बात करते हैं, इस्टिस्टिक कंडेक्टम्स, यह क्या है इस्टिस्टिक कंडेक्टम्स, तो किसी चालक के बिश्व्ट प्रत्रोद का दियुत्क्रम, किसी चालक के, मतलब अगर कोई चालक का बदारत का नामत आएंगे, तो मतलब कहना चाहिए किसी चालक के बिश्व्ट प्रत्रोद का दियुत्क्रम, उसकी बिश्व्ट चालकत्त यह चालकता कहलाती है, यानि उसका ब्यूत करम होना चाहिए अब ब्यूत करम में होगा तो क्या हो जाएगा वाना पानी यह के रही वलकि कपा है चुकि जो हमारा विशूट चालाकर्तो है और विशूट चालाकर्तो को हम किसे बैस करते हैं कपा से बैस करते हैं किसे बैस करते हैं बच्चो क्या पा चोकि हमारा K है तो K फार कप्पा हो जाएगा यहाँ पे तो मतलब K is equal to 1 upon R अब आपको पता है कि रोजिकल्टू क्या होता है बच्चों रोजिकल्टू होता है आरे अपान एल के होता है और इसको आपको फाल करना है तो क्या हो जाएगा कपपा इसकल्टू वान अपान आरे अपान एल तो आरे अपान एल को अब फाल करिए तो क्या हो जाएगा या चुंकि याल आपान ए क्या होता है तो याल आपान ए को फिल इस्थिरांग कहा जाता है और आप जानते ही हैं प्रतिरोद है तो क्या हो जाएगा चुकि यालपान एंटो चालकत हो जाएगा तो लाफ्ट में आपका क्या निकल के आ जाएगा यालपान एंटो चालकत ठेक है समझ में आ गया तो यह रहा है आपका चालकत हो गया याद रखिएगा किसी चालक के विशुट प्रत्रोध का व्यूत्क्रम यानि कोई होगा उसका व्यूत्क्रम होना चाहिए वा उसकी बिशिट चालकत्त का लाता है और इसकी जो इकाई होगी तो इकाई लिख लिजेगा बिशिट चालकत्त इकाई क्या होगी बच्चों ओम इन्वर्स मेटर इन्वर्स हो जाएगी क्या हो जाएगी बिशिट चालकत्त की इका मात्रक, ओम इन्वर्ष, मेटर इन्वर्ष मात्रक क्या हो जाएगा ओम इन्वर्ष, मेटर इन्वर्ष इसको किस प्रकार लिखें कि ओम इन्वर्ष और मेटर इन्वर्ष या पलिक्या सेंबल दरफा दिया इसको फिर लाक्त में हम बात करते हैं किसकी तुल्यांकी चालक्ता तुल्यांकी चालक्ता उस्याज आते हैं तुल्यांकी चालक्ता को ब्यक्त किसे करते हैं बच्चों लेम्डा एक्यो यह लिखा हुआ है लेम्डा एक्यो यानि लेम्डा के ब्यक्त किया जाता है तो याद रखिएगा किसी बिलियन की तुल्यां की चालकता उन समफ्थ आईनों की चालकता होती है जो एक ग्राम तुल्यांकी विद्दुत अभगट को भी एमेल में बिले करने से उत्पन होती है यानि भी एमेल का मतलब आयतन में बिले करने से उत्पन होती है इसे लेम्डा पे ब्यक्त किया जाता है किसे तुल्यांकी चालक्ता को किसे ब्यक्त करते हैं बच्चों लेम्डा पे ब्यक्त किया जाता है और तुल्यांकी चालक्ता को लेम्डा पे ब्यक्त किया जाता है तो तुल्यांकी चालक्ता का मात्रक क्या होगा तो इसका मात्रक लिज लिए तुल्यांग की चालास्ता को हम सीमेंस मेटर स्केर या ग्राम तुल्यांग इंबर्सिक करते हैं तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा सीमेंस सीमेंस मेटर स्केर क्या होगा सीमेंस मेटर स्केर या ग्राम तुल्यांग इन्वर्ष हो जाएगा ठेक है ग्राम तुल्यांग इन्वर्ष हो जाएगा तो समझ जाए आगे बश्चों कोई दिक्कत नहीं है पूँच लिजे जो पूँचना हो यह रहा है आपका क्या है चुकि मात्रक बता दिया सीमेंस मीटर इसके रिया ग्राम तुल्यांग की इन्वर्ष हो गया तो यह आपका रहा तुल्यांग की चालक्ता लाप्ट जो आपका 7 नमर है मोलर चालक्ता तो मोलर चालक्ता की डिखनीफन सेम टुशेम यही होगी तुल मोलर चालक्ता मोलर चालक्ता क्या बोलते हैं मोलर कंडेक्टंस किसे घाते हैं तो इसकी डिश्रीफन हो जाएगी लिख लिजिए मोलर कंडेक्टंस किसी बिलियन की मोलर चालक्ता क्या हो जाएगी किसी बिलियन की मोलर चालक्ता यानि किती बिलियन की मोलर चालक्ता क्या होगी मोलर चालक्ता पदार्थ के एक ग्राम मोल अभी वहाँ पे क्या था एक ग्राम को लिखा था यहाँ पे क्या है एक ग्राम मोल को धी मतलब क्या होगा आयतन एक मोल को धी घन सेंटी मीटर में बिले करने पर क्या था एक ग्राम मोल को धी घन सेंटी मीटर में बिले करने शे उत्पन हुए बिले करने शे उत्पन हुए क्या उत्पन हुए? आयनों की संख्या या आयनों की चालक्ता होती है उत्पन हुए आइनों की चालक्ता होती है जिसे क्या काते हैं मोलर चालक्ता काते हैं और मोलर चालक्ता को किसे बरते करते हैं बच्चों क्योंकि मोलर चालक्ता है तो मोलर चालक्ता को आपको लेम्दा है लेम्दा भी एक्यू की इस्थान पर क्या हो जाएगा लेम्डा ही रहता है लेकिन यम लिखा रहता है यम का मतलब क्या होगा मॉलर चालकता ठेक बच्छों याद रखिएगा यह आपका मॉलर चालकता हुआ क्योंकि डिफिनीफन देखिए क्या लेगा किसी बिलन की तुल्यांकी चालकता उन समक्त आयनों की चलकता है जो ग्राम तुल्यांग की विद्दूत अगट को BML में बिले करने से उत्पन होता है यहाँ पर क्या लिखा हुआ है अंतर शिर्व क्या है एक ग्राम मोल को BML में घन केंटीमीटर में बिले करने से उत्पन होता है क्या आयनों की चालकता उपन होती है ठीक है तो जब मोलर चालकता की बात आएगी तो एक्यू की बात करेंगे जब जब मोलर चालकता की बात आएगी यहां पे एम की बात करेंगे तो मतलब लेमडा रहेगा लेकिन एम रहेगा मोल अगर एम को क्या काते हैं एम ओयल को मोल से दर्पाते हैं जब अब तो लेंदा एक्यू रहेगा ठीक है बच्चों समझ्या गया तो यह आपका फेबन पॉइंट था बहुत ही मात्रकूर सेपर में इसमें पूछा जा चुका है क्योंकि पूछा गया था कि निम्निकी टिपड़ी लिखिए अथवा निम्निकी मात्रक देनाटे हैं क्या क्या पॉइंट है उसमें आप मत्रक देख लिएगा चुकि मात्रक हमेंसा इं Following होता है एक एक लकाै मैं लिख दियता हूं. चुकि प्रतिरोद, विश्यष्ट प्रतिरोद. देखें क्या है? आपका प्रतिरोद हो गया. फिर विश्फ प्रतिरोद. दुख्रा पांड गया होगा? जा लक्ता. बिश्यष्ट चा लक्ता. चालकता विशिफ्ट चालकता ठेक चार हो गये फिर इसके बाद चालकता विशिफ्ट चालकता हो गया तुल्यांकी चालकता मोलर चालकता तुल्यांकी चालकता मोलर चालकता क्योंकि यहां पे आप्जेक्टिव भी आना है शेलिश डांग यह आपके कितने पॉइंट हो गए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब आगे बात करते हैं की मात्रक की बात करते हैं तो आपको याद होगा प्रश्रोद का मात्रक क्या होगा बच्चो ओम याद रहे चुकि हम एक दूसरे का यहां रिलेशन बताएंगे तो विश्रोद क्या हो जाएगा ओम सेंटी मीटर क्या होगा ओम सेंटी मीटर ओम सेंटी मीटर ठीक है याद रखियेगा ओम और ओम सेंटी मीटर हो गया अब चालकत की बात करेंगे तो चालक्ता की क्या होगी ओम इन्वर्स सेंटी मीटर ओम इन्वर्स बोल सकते हैं इसको ओम इन्वर्स ठेक इसको महो भी बोला गया था ना महो या महो त्याद रखिएगा चालक्ता का मात्रक ओम इन्वर्स हो जाएगा तो बच्चों यह बताईए शेंटे मेंटर इनवर्ट हो जाए गा ठीक है याद करते लएगा ध्यान दहखके लाफ्स निक्त है आपका निक्त में क्या होगा जब आपकी तुल्यांग की चलागता की बात आएगी तो ओम इंवर्प शेंटिमेटर की स्कैर faamya होगी ओम इनवर्ट से संटे मेंटर Mog 시 Ready क्या कहेंगे? Gram तुल्यांक inverse ठिस Gram तुल्यांक mathematicundred照 हो गया और molar से लगता क्या हो जाएगा? ום inverse centimeter square mall invert क्या होगा? ום inverse centimeter square और mole inverse हो जाएगा क्या? देखी अंतर कितना निकला समझा गया ना मोल इंवर्स अंतर क्या इसमें तुल्यांकी चलक्ता जब बात होगी तुल्यांकी चलक्ता में मोल इंवर्स ओम इंवर्स सेंटीमीटर इसकर ग्राम तुल्यांकी इंवर्स और जब मोलर चलक्ता की बात आएगी ये पेपर में आ चुका है प्रत्रोध बिशिष्ट प्रत्रोध और ये आपका अस्वेलिस रांग ये दोनों बहुत ही मात्रकूर कोशन पेपर में कई बार आ चुके हैं तिमको आप नोट कर लेंगे तो ये रहा एक और कुछ पूछ फूट रहा है ने आपका आपको याद ह से कोचे का होगा कि बिद्द्धारा कि क्या होगा विद्द्धारा कुके भूट्धारा की कैसे बोलते हैं क्या हैं मात्रक इंप crypto ये आपका ये ये मात्रक था तो कि मात्रक आ पको एक गर्पाइंट की बात कर रहा हूं देखे चालकथा और डिव्यूट चालकथा चालकथा का मात्रक Ohm इंवर्स तो डिव्यूट चालक्था के सी ह meillä जाज है यहां पर Ohm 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 car你就 gonna 4 अब देखिये चाल ओम इंवर संतीमीटर सर्स ग्राम तुल्यांकी इंवर्ग हैghanindo cukmos चैलाकशा दबसे हैं और इसके बाद क्या होगा इसका रिलेफणी इसका रिलेफणी की इसके डे दिया आप लास में आपका बचाना फेलिस रांग और विद्धुद्धारा फेलिस रांग का याद कर जिए सेंटीमीटर इन्वर्ज और विद्धुद्धारा का मात्रक क्या होता है यहां पेपर में आते हैं पेपर में कोश्चन दो बार आ चुका है कि परिभाफा कैसे पूछा गया था निम निकी संचित टिप पड़ी तो आपकी डिफिनेशन लिखनी है और मात्रक पांच लिखना है कम से कम ठेक है बच्चों मैं आपको साथ बताया लेकिन आप डिफिने पूछा जाएगा उतना जिवाब देख क्योंकि उसमें लिखा रहाता है नाम लिखा रहेगा उसकी डिफिनेशन और मात्रा क्लिकना पड़ेगा ठेक है कुछ पूछना है आपको कमेंट कीजिए कुछ पूछना हो तो पूछिए और यदि मान लिजिए आपको डाउट क्योंकि वहां पर क्या होगा लाग दाउन में यदि आपको घर बैठे प्रोवाइड करा रहा हूं आप लोगों को तो निश्ची तुरुपते आप उसका इस्तेमाल कीजिए पढ़िए लिखिए पमजिए जो प्रावलम हो तो प्रावलम क्रिएट कीजिए निश्ची तु बार बातिंगे की वीडियो